मित्रों अक्टूबर के महीने में आप लोगों के जीवन में ये तीन बड़ी घटनाएं घटित होने बाली है मनुस्य के जीवन में दुख और सुख आती जाती रहती है मनुस्य को कभी बहुत सारे सुखों के प्राप्ति होती है तो कभी कई सारे दुखों और तकलिफों का सामना करना पड़ता है ऐसे में अक्टूबर के महीने में आप लोगों के जीवन में ये तीन बड़ी घटनाएं घटित होने वाली है मत्रों आप लोगों से अनुरोध हैं कि अगर आप अकेले हैं और एकांत में हैं तब ही इस वीडियो को पूरा देखें अन्नथा आप इस वीडियो को यहीं पे स्कीप कर सकते हैं क्योंकि इस वीडियो में बताई जाने वाली सारी के सारी बातें गुप्त और रहस्यमई रहेगी जो सिर्फ और सिर्फ आपको ही जानना सुनना और समझना चाहिए क्योंकि अक्टूबर का महीना आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव लाने वाला है इस महीने ग्रहों के कुछ ऐसे इस्तिया बनेंगी जो आपके जीवन में धन दौलत, ऐसो अराम, धन समपता के प्राप्ति करवाएंगी परिवार वाले घर वाले और समाज वाले आपके इज़त करणे वाले हैं इसी के साथ इस वीडियो में हम आपको ऑक्टूबर महीने के महरासी फल की बारे में बताने वाले हैं आपको बताएंगे आपका लव लाइफ कैसा रहेगा, स्वास्त कैसा रहेगा, करियर कैसा रहेगा, बिजनस बैपार कैसा रहेगा, धन की इस्तितियां कैसे रहेगी, बैपार की इस्तितियां कैसे रहेगी और अक्टूबर महीने का वो कौन से तारिक है जो आप के लिए सब से सुब और सब से लखी रहेगा कौन से छेत्रों में कारी करते समय आपको सावधान सतर को समल कर रहने की जरूरत रहेंगी मित्रों आपको बताएंगे बैपार करियर उनसे रूड़े बहुत सारे ऐसे फ़हलों के बारे में जो कि आपके आने वाले दिनों को बहतर बनाने में काफी लावकार इसावित होंगे मित्रों उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनलन को सस्क्राइब और वस्से कर लें ताकि वो जाना रासिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बहतर बना सके मित्रों ओक्टूबर का महीना यह आपकी किस्मत आपका साथ देनी वाली है जिसकी वज़े से जटल से जटल समस्याओं का समाधान भी इस महीने आपको मिलेगा परियोजनाएं जो रुरकी हुई थी जो प्रोजेक्ट रुके हुए थी वो भी अब गती पकड़ने वाले हैं कारिश्यतर में काफी तरक्की और काफी उन्नती होने वाली है एक लंबे समय से प्रतिक्षिय यात्रा भी सफल होगी अगर आप बहुत लंबे समय से किसी टू महीना आपके लिए काफी सुब रहेगा वैविसाई अपने वैविसाई चित्र में ख्याति प्राप्त कर सकते हैं वैपार वैविसाई विस्तार करने के लिए यह महीना बेहदी उपयोगी और काफी लापकारी रहेगा आर्थी रूप से देखा जाए तो यह महीना आपके लिए और आपके प्रिवार की आर्थिक इस्तितियों में वदलाव के लिए बहुत अच्छी उमीदे लेकर आने वाला है वत्रों वित्य और संपत्ति से समंदित मामलों में आपको किसी बड़े और बहत्रिन वेक्ति से सलाह भी प्राप्त होने वाला है इस महीने प्रेम आ विसे स्थ्यान दखना आपके लिए जरूरी सावित होगा इस महीने आपको अपने अपरत्यासित दों खर्चे हैं वो आपको कंट्रोल करने होंगे वेफुजूल के खर्चे आपको कंट्रोल करने होंगे नहीं तो ये खर्चे आपके आपके जीवन में परिसानिक उत्मन कर सकते हैं या फिर आपको आर्थिक तंग्यों का सामना भी करवा सकते हैं इसलिए जिस अनुसार से आपको आपकी सेलरी मिलती है जिस अनुसार से आपकी कमाई है उसी अनुसार से आपको खर्च करने की भी विसे सला दी जाती है इस महीने आपको आपके वेवसाइक यह समय काफी उन्चित रहने वाला है आपको इस महीने कोई सुबसमाचारों की फ्राप्ती होंगे जिससे आपको लाव ही लाव प्राप्त होने वाला है मतरों नए कारुबार को करने के लिए नए वैविसाई बैपार इत्यादी करने के लिए आपके लिए यह समय बेहदी उप्योगी रहेगा जेडल समस्याओं का समधान भी आपको इस महीने स्वता ही फ्राप्त होने वाला है बैविसाई के रूप से यह महीना काफी अच्छा रहेगा नौकरी पेसे वाले जात्कों को कोई सुबसमाचार के फ्राप्त होंगी यह समस्याचार आपको आपके जीबर में नौकरी बैपार वेवसाई करियर लव लाइफ में आपको एक नया उमीद जगाने वाला है नई ओपर्चुनिटी आपको दिलवाने वाला है आप अपने विचारों को दूसरों के समक्ष सकरात्मा गूरूप से परसुत कर पाने में सफल होगे परिक्षा या पर्ट्योगिता के माद्यम से नौकरी के तलास करने वालों को या फिर खुद का अपना वेवसाई शुरू करने के जो एक्चुक लोग हैं उन लोगों के लिए अपने परियासों को सफलता का प्राप्त करने के लिए या महीना उपयोगी रहेगा आपको आपके जीवन में वह मंजिल प्राप्त होगा जिसके लिए आप काफी लंबे समय से इंतजार में थे या खतार में थे वह हैं इंतिजार आपको आपके लक्षे तक ले जाएगा और कारिशत्र में काफी बड़ा सुधार होगा आपके आर्थिक इस्तितियां और निजी जीवन भी सुधरने वाली हैं मत्रों विर्जगारों को रूजगार की फ्राप्ति इस महीने होने वाला है वहीं आप अपने खुद के वैवसाय वैपार का भी विश्थार करने के लिए योजनाओ को बना सुकोगे आप अपने समर्पन और कड़ी महनत से दूसरों से आगे रहोगे और यही महनत और यही कड़ी समर्पन आपको आपके जीवन में बड़ा उमीद जगाने वाला है पारिवारिक जीवन भी आपके लिए काफी जादा समाजे से पूर्ण रहेगा पारिवारिक इस जत्यां भी काफी अच्छी होंगी परिवार के जिन लोगों के साथ मदभेद लग रहेते वो मदभेद भी अवस्य ही दूर होने वाला है मतरों यह महीना आपके लिए बहुती उत्साह जनक रहेगा और आपको आपके कारिशेतर में थोड़ी सी बाधायें और कारे में देरी का सामना करना पड़ सकता है परन्तु पारिवारिक से योग और आर्थी रूप से आप इन सभी कटनायों को और बाधाऊं को दूर करके जीबन में अपने लख्च को प्राप्त करपाने में 72 साहसित करम उठाने वाले हैं मतरों आपको इस महीने मौसम जैसे बिमारियां बदलते विये मौसम के कारण जिन बिमारियां होती है उन विमारियों से आपको सतर कर रहना होगा अपने स्वास्त को लेकर लापरवाही करने से बचने का प्रियास करना होगा क्योंकि बदलता हुआ मुसम आपकी लापरवाही की वज़े से आपको मुस्किलों में डाल सकता है इसलिए आपको आपके स्वास्त का विसेश ध्यान रखना होगा मतरों आपको बताना चाहेंगे कि आगे की जानकारिया जो भी बताने जा रहा हैं वो वहती गुप्त और काफी रहस्वमई रहेगी इसलिए आप लोगों से अनुरोध हैं कि अगर आप अकेले हैं और एकांत में हैं तब ही आगे की जानकारियों को जाने समझें और इन जानकारियों को आप किसी के साथ भी साज़ा न करें इसे आप अपने जीवन में सही तरीके से यूज करने की अवस्य कोसित करें मत्रों भगवान स्रीहरी विस्णूजी की खृपा के साथ सा धनकी देवी माता लक्ष्मी की खृपा आपको इस महीने प्राप्त होने वाली हैं जिसकी वज़ा से आपको एक ऐसे मनुस्य का सहयोग मिलेगा जो आपको सही दिसा दिखाने वाला है सही कारिशेतर में आपको योगदान करने में आपके सहता करेगा कठन परस्थित्यों में डटकर सामना करपाने में वो व्यक्ति आपका सही योग कारी रहेगा आपको परिवार के सदस्यों का पूरा सयोग और सिनह की फ्राप्ति होने वाली हैं प्रेम समंदवी यथावत रहेंगे और आप अपने जीवन सैली में कुछ छोटे छोटे वदलावों को करके आप अधिक सफलता को प्राप्त कर सकोगे सगरात्मक मैसूस कर शनी वाले हैं व्यवसाईग रूप से आप प्रगति करेंगे उन्नती करेंगे प्रियतन सील रहेंगे आप अपने कारें के लिए कारिस्तल फर बोहती परसंसा के पात्र बने रहेंगे क्योंकि आप अपने कारे को कुछ इस तरीके से करोगे जिसे कि सब लोग आपके मूरीद बनेंगे सब लोग आपके परसंसा करेंगे सब लोग आपके कारे करने की जो विसेशता है उसके बारे में आपकी बड़ाई करने वाले हैं आप बेसे कुछ लोग नए समंद, नए साध्यदारी या नए कारिशित्र बे परवेश कर सकते हैं, जो आप लोगों को सफलता दलवाने में शफल रहेंगे, कारिशित्र में भी काफी उन्नती होने बाली हैं, परतिजंदू आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकते हैं, जो ल लोगों के साथ आपके समंद भी पहले से काफी बेतर होता वा दिख रहा है, इस्तिर आए, आपकी आमदनी इस्तिर रहेगी जहां तक कि आपकी आमदनी बढ़ने ही वाली हैं, और इससे आपको बहतर रिस्तियां मिलेंगी, जिससे आप प्रोश्चाहित रहोगे, भूमी स अत्यनत सुब रहेगा, अत्यनत लापकारी रहेगा, तो मित्रों इन दोनों के लिए आप अपने आपको सहज महसूस करके, जो भी आपको ठीक लगे, वो कर सकोगे, वहीं यदि आपकी विवाह योग्य आयू है, तो विवाह समंद तैह हो सकता है, विवाह के मार्ग में आ लोगों को जीवन साथी का सयोग प्राप्तो होने वाला है, लेकिन स्वास्त पर ध्यान देने की आवस्त सकता रहेंगी, क्योंकि आप छोटी मोटी बिमारियों का सामना कर सकते हैं, और आपको आपके जीवन में सावधानी से अपने बिमारियों का डट का सामना और सही चार सही समय पर करना चाहिए यात्रा बहती फायदिमंद रहेगी अगर आप किसी लंबी यात्रा लंबी दूरी की यात्रा पर जाने का प्रोग्राम बना रहे थे तो उन यात्राओं को करना इस महीने बहती सुब रहेगा रिशनात्मक लोगों के साथ आज आपका आने वाला बहुती बहत्रिन कारे करने बाले हैं वही भगवान स्री सनीदेव जी की क्रिपा से भी आप किसी नई पुर्योजनाओं के स्रुवात कर सकते हैं जो आपको वीतिलाप की प्राप्ति करवाने का प्रबल संकेत दिखा रहा है आपने सौक सौरत को विक्सित कर सकोगे अपनी सौक को पूरा करने के लिए भी यह समय काफी रेतादा सुब रहने वाला है बविस्य में यह आपके लिए अतनते ही लाबदायक और काफी सुन्दर सावित होगा प्रिवार में कोई सुबकारिस संपन्न होने वाला है जिस जे आपको बड़ी फरसंता मिलेगी मित्रों आपका दिन बहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जे माता दी अवस्य लिक हैं आपका दिन सुबहों मंगल कारी हो जे माविंदु वासनी